हेलो फ्रेंड, कैसे हो सब लोग? उम्मीद अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे Arbitrum Odyssey के सेकंड वीक के टास्क के बारे में। लाइव करके आपको दिखाएंगे कैसे आपको टास्क कंप्लीट करते कर सकते हैं, जिसके बाद आप विन कर सकते हो दो एनएफटी। बहुत इजी और सिंपल से टास्क है। इससे पहले फर्स्ट वीक में आप तीन एनएफटी विन कर सकते हैं, तो उसको आप कैसे क्लेम कर पाओगे वो भी आपको यहाँ पे वीडियो में आगे बताने वाला हूँ। तो वीडियो को एंड तक देखना, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। और वीडियो को स्टार्ट करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हमारे इंडियन यूजर्स के लिए के you coin की तरफ से बीस डॉलर का फ्री ऑफ कॉस्ट आपको जो है रिवॉर्ड दिया जा रहा है। ऑफर वैलिड है सिर्फ और सिर्फ थर्ड जुलाई तक। तो जल्दी से जाके आप ये वाली वीडियो चेकआउट कर लीजिए। और बी एन बी कॉइन के फ्यूचर के मैंने यहाँ पे वीडियो बनाया था, आप जरूर एक बार इसको चेकआउट कीजिए। कम्युनिटी सेक्शन में जाके हम वहाँ पे वोटिंग कराते रहते हैं, तो आप वहाँ पे अपना पॉइंट ऑफ व्यू रख सकते हैं। फर्स्ट जुलाई के बाद आप कहाँ ट्रेड करने वाले हो, 97 लोगों ने वोट कर चुके हैं। एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे मेंबरशिप बटन हमारा एक्टिव हो चुका है, जहाँ ज्वाइन बटन पे क्लिक करके, सॉरी यहाँ पे गलत दब गया ये, ये जो ज्वाइन बटन है इस पर क्लिक करके सिर्फ मात्र एटी नाइन रुपीज़ पर मंथ की मेंबरशिप में आप हमारे लॉयल मेंबर बन सकते हैं। और फिफ्टीन हंड्रेड नाइन्टी नाइन यानी कि सोलह सौ रुपये पर मंथ में आपको जो है मेरा पर्सनल मोबाइल नंबर दिया जाएगा, जहां twenty four into seven crypto से रिलेटेड कोई भी डाउट क्वेरी क्वेश्चन आप हमसे कर सकते हैं ऑन कॉल, बिल्कुल कॉल के ऊपर हमसे बात कर सकते हैं, सारे जो है अपने क्वेरी जो है रिजॉल्व कर सकते हैं सिर्फ सोलह सौ रुपये पर मंथ में। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो आर्बिट्रम का जो है सेकंड वीक अभी स्टार्ट हो गया है। आज 29 से आप देख सकते हो week two of the Arbitrum Odyssey is now live. Venture into yield and GMXIO and complete the specified task between now and July fourth twelve fifty nine P M E S T, यानी कि इंडियन टाइम स्टैंडर्ड के हिसाब से चार जुलाई को रात को साढ़े नौ बजे तक आपको ये टास्क करने हैं। अब आगे टास्क मैं आपको बिल्कुल लाइव लेके जाऊंगा कैसे आपको करना है। तो सबसे पहले इन्होंने यह बताया है, ये जो टास्क है प्रोवाइड लिक्विडिटी और पचास, ये मैं आपको डायरेक्ट आपको लेके चलता हूँ। इसके ऊपर आपको क्लिक करना, जितने भी साइट्स यहाँ पे यूज हो रही है ये सारी साइट्स मैं आपको जो है टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा। तो मेक श्योर करना आप टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जहाँ पे आपको जितनी भी साइट रिक्वायर्ड है, जो भी आपके डाउट है सारे क्लियर कर दिए जाएंगे। लिंक को जैसे ही आप क्लिक करोगे, ओपन करोगे, यहाँ पे इस प्रकार से आपको दिखाई दे जाएगा एनएफटी मिंटेड जीरो। अभी तक मैंने कोई एनएफटी मिंट नहीं किया है बिकॉज मैंने टास्क नहीं किया है। टास्क करने के बाद जो क्लेमेबल पीरियड है, क्लेम कर सकते हो आप पाँच जुलाई दो हज़ार बाईस से लेकर के बाईस अगस्त दो हज़ार बाईस तक। इनफ टाइम मिलेगा आपको वन एंड हाफ मंथ से ज़्यादा का। उसके लिए अब यहाँ पे आपको यील्ड Arbitrum Odyssey अचीवर, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। फिर से एक और जो है नया इंटरफेस खुलेगा आपके सामने, इस प्रकार से सामने आएगा और यहाँ पे प्रोजेक्ट गैलेक्सी की मेन वेबसाइट के ऊपर हम लोग आ जाएंगे। यहाँ पे आपको अभी दिखाई देंगे जो टास्क हमें करने हैं, जो यहाँ पे आर्बिट्रम के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल पे टास्क दिए थे वही टास्क आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे। तो पहला टास्क आपको लिक्विडिटी प्रोवाइड करना है फिफ्टी डॉलर या फिर इससे ज़्यादा का। सेकंड टास्क है आपको जो है फिफ्टी डॉलर या इससे ज़्यादा आपको लैंड करना है और थर्ड टास्क है आपको हंड्रेड डॉलर या इससे ज़्यादा बोरो करना है। ये तीन टास्क है। वेबसाइट का लिंक यहाँ पे देखो ये दिया हुआ है एप्लीकेशन का, यहाँ पे क्लिक करेंगे इस प्रकार से आएगा। अब ये जो मेन वेबसाइट आएगी जहाँ पे हमें अपने टास्क कंप्लीट करने हैं, बिल्कुल ध्यान से देखना, कोई भी स्टेप मिस नहीं करना, वीडियो को स्किप नहीं करना, अदरवाइज आप जो है ये टास्क नहीं कर पाओगे। तो ये इस प्रकार से इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है बोरो, लैंड और पुल, तीनों ऑप्शन आप, आपको मिल जाएंगे। यही तीनों टास्क आपको कंप्लीट करने हैं। तो बोरो में मतलब आपको हंड्रेड डॉलर उधार लेना है, लैंड में आपको जो है लैंडिंग करना है हंड्रेड डॉलर, जहाँ पे आपको एपीआर मिलेगा, और पूल में यानी कि आपको यहाँ पे लिक्विडिटी प्रोवाइड करना है। ये तीनों काम आपको टास्क जो है कंप्लीट करने हैं। तो सबसे पहला टास्क हम करेंगे बोरो का। यहाँ पे हंड्रेड डॉलर आपको करना है, तो मैं यहाँ पे हंड्रेड यूएसडीसी डालता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको ये वाला सिलेक्ट करना है। अब नीचे यहाँ पे दिखा रहा है requires equivalent of zero point twelve three four Ethereum collateral. तो कोलेट्रल के लिए आपको जीरो पॉइंट बारह इथेरियम चाहिए। तो इथेरियम को ट्रांसफर करने के लिए आपको यहाँ पे ये जो वॉलेट जो कनेक्ट मैंने किया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हो, ये जो मेरा वॉलेट कनेक्ट है, ये मेक श्योर करना है कि आप मेटामास्क जब कनेक्ट करोगे तो आपको आर्बिट्रम चेन यहाँ पे सिलेक्ट होना चाहिए। जैसे आप मेरा देख सकते हो, यहाँ पे मैंने जो चेन सिलेक्ट किया हुआ है, इतने सारे चेन है मेरे यहाँ पे, इनमें मैंने आर्बिट्रम इथेरियम बाइनेंस में से आर्बिट्रम को मैंने सिलेक्ट किया हुआ है, ठीक है। तो ये आर्बिट्रम चेन को कैसे सिलेक्ट करना है, कैसे ऐड करना है मेटामास्क में, हमारी प्रीवियस वीडियो आप जाके देख लीजिए, आपको वहाँ पे मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको आर्बिट्रम चेन में इथेरियम आपको डिपॉजिट करना है कोलेट्रल के लिए, बिकॉज यहाँ पे तभी आप हंड्रेड डॉलर बोरो कर पाओगे। तो जीरो पॉइंट बारह इथेरियम है, तो मैं यहाँ पे एटलीस्ट हमें जीरो पॉइंट तेरह इथेरियम यहाँ पे डिपॉजिट कर लेना है। तो एड्रेस हमें ये वाला मिल जाएगा। उसके बाद हम बाइनेंस पे जाएंगे और यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे इथेरियम। तो इथेरियम जब सिलेक्ट करेंगे तो उसके बाद देखिए यहाँ पे इथेरियम, इथेरियम हमने सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पे हम जो एड्रेस कॉपी किया था वो एड्रेस यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। ये एड्रेस पेस्ट हो गया। अब यहाँ पे नेटवर्क सेलेक्ट करेंगे। ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको यहाँ पे खास ध्यान रखना है। नेटवर्क आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। देखिए आर्बिट्रम नेटवर्क अभी सस्पेंडेड है, यहाँ पे एस्टिमेटेड रिकवरी 30 जून तक ये रिकवरी हो जाएगी। तो यहाँ पे डायरेक्ट आप आर्बिट्रम सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद ट्रांजेक्शन कर देंगे, सिंपली आपका हो जाएगा। नेटवर्क फीस यहाँ पे देखिए बहुत कम है, zero point zero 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 one से लेकर के zero point zero zero one two Ethereum लगेगा, बहुत मामूली सा फीस है। बाई चांस अगर आर्बिट्रम यहाँ पे जो है रिकवर नहीं होती है चेन यहाँ पे नेटवर्क, तो आप बीएससी या फिर अदर जो है कर सकते हो, बट उसके लिए फिर आपको यहाँ पे बीएससी चेन के लिए अगर आप बीएससी चेन में डिपॉजिट करना चाहते हो तो यहाँ पे आपको जो एड्रेस चाहिए वो बीएससी चेन का चाहिए। तो उसके लिए आपको मेटामास्क में जाना पड़ेगा, यहाँ पे आपको बीएससी नेटवर्क सेलेक्ट करना पड़ेगा और फिर एड्रेस कॉपी करना पड़ेगा। अब उसके बाद फिर आपका एक काम और बढ़ जाएगा, वो ये कि आपको ब्रिज यूज करना पड़ेगा आपको बीएससी से आर्बिट्रम में लेके आने के लिए। तो उसके लिए आपको यहाँ पे ये वाला ब्रिज यूज कर सकते हो, ब्रिज डॉट कनेक्ट। मैंने इसका ट्यूटोरियल पहले बनाया भी है कैसे यूज करना है। सिंपली यहाँ पे जाएंगे और यहाँ पे फॉर एग्जांपल आपने बीएससी में इथेरियम ट्रांसफर किया, अब उसको आपको ट्रांसफर करना है आर्बिट्रम में, तो बीएससी टू आर्बिट्रम सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे टोकन सेलेक्ट करेंगे इथेरियम का।
है ना, इथेरियम, ये इथेरियम आ गया। बैलेंस जितना होगा ऑटोमेटिक वहाँ पे आ जाएगा और कनेक्ट वॉलेट करके आप जो है ट्रांजिशन कर देंगे। तो जीरो पॉइंट तेरह या जीरो पॉइंट चौदह इथेरियम आप कर लेना, आपके सारे काम कंप्लीट हो जाएंगे। ठीक है, तो अब अकाउंट आपके अकाउंट में आ चुके हैं क्या, कहाँ गया, यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे इथेरियम आ गए हैं। तो इथेरियम आ जाएंगे तो आप यहाँ पे हंड्रेड डॉलर बोरो कर पाओगे, ट्रांजिशन पॉपअप आएगा, कंफर्म करना है। एक टास्क आपका हो गया। फिर आप लेंडिंग करना है, तो आप क्या करना, जो यूएसडीसी आपके पास है आप उसी को यूएसडी को जो है यहाँ पे लैंड कर सकते हो। यहाँ पे फिफ्टी डॉलर आप लैंड कर देना, बिकॉज इन्होंने फिफ्टी डॉलर का ही जो है डिमांड रखा हुआ आप दे सकते हो। यहाँ पे फिफ्टी डॉलर्स का जो है टास्क जो इन्होंने दिया हुआ है, ये देखिए फिफ्टी डॉलर्स लैंड आप कर सकते हो। और बाकी फिफ्टी डॉलर को आप यहाँ पे पूल पे जा करके और फिफ्टी डॉलर का लिक्विडिटी प्रोवाइड कर सकते हो, बिकॉज आपने हंड्रेड यूएसडीटी आपके पास है। ठीक है, ये सब होने के बाद आप अगेन बोरो पे जाओगे और यहाँ पे जितने भी आपके पास जो आपने बोरो किया हुआ था उसको आप रीपे कर दोगे, तो आपके अकाउंट में सेम इथेरियम आ जाएगा। सिर्फ वो सिर्फ ट्रांजेक्शन फीस लगेगा एक से दो डॉलर का सारे टास्क कंप्लीट करने में, बहुत ज़्यादा लगने वाले नहीं है। तो ये टास्क जो कंप्लीट हो गए। अब चलते हैं हम सेकंड टास्क के ऊपर, that is from G M X dot I O. ये हो गया। सेकंड ये है कि G M X dot I O, यहाँ पे मेक ए लेवरेज ट्रेड। तो सबसे पहले मैं आपको एक्सचेंज के ऊपर लेके चलता हूँ। तो टास्क जो इन्होंने बताया है कि आपको यहाँ पे एक लेवरेज ट्रेड करनी है, लिक्विडिटी प्रोवाइड करनी है ऑन जी एम एक्स, यानी कि जी एल पी मिंट करना है और do a spot swap on G M X. अब ये टास्क कैसे करने हैं, बहुत ईजी है आपको यहाँ पे। इस प्रकार से इंटरफेस आपके सामने खुलेगा, यहाँ पे ट्रेड पे जाएंगे और देखिए ये ऑप्शन आ गया यहाँ पे। अब यहाँ पे आप लॉन्ग शॉर्ट कर सकते हो, आर्बिट्रम चैन से यहाँ पे सिलेक्ट होना चाहिए, सेम मेटामास्क में आर्बिट्रम होना चाहिए और आप जो है फंड आपके अकाउंट में ऑलरेडी है, इथेरियम है यहाँ पे, तो उसको आप स्वैप कर सकते हो। सबसे पहले जो टास्क इन्होंने बताया कि आपको स्वैप करना है, एक थर्ड नंबर का टास्क ये है ना, जो do a spot swap on G M X. तो आपके पास फॉर एग्जांपल इथेरियम है, तो यहाँ पे स्वैप में जाएंगे, इथेरियम से यूएसडीसी में आप जो है सिलेक्ट कर लेंगे या फिर यूएसडी में सिलेक्ट कर लेंगे, बिकॉज आपको आगे उसमें ट्रेड भी करना है। यूएसडीटी में कर लेते हैं मान लीजिए। तो यहाँ पे मान लीजिए आपके पास जीरो पॉइंट चौदह इथेरियम है। ये टास्क मैं आपको अभी दिखा रहा हूँ, बाद में इसको मैं खुद करने वाला हूँ। वन फिफ्टी एट डॉलर आपको मिल जाएंगे। उसके बाद आप यहाँ पे लॉन्ग या शॉर्ट में जाएंगे, एक लेवरेज ट्रेड आपको करनी है, दस या बीस डॉलर का आप कर लीजिए, दैट्स ऑल, बहुत ज़्यादा करना नहीं है आपको। तो आपने लॉन्ग शॉर्ट कर दिया, एलिजिबल हो गए, स्वैप कर दिया, दो टास्क आपके कंप्लीट हो गए। अब बचा एक task, that is second, be a liquidity provider on G M X, यानी कि मिंट करना है आपको, G L P token mint करना है। उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे अर्न सेक्शन में आप जाएंगे। अर्न सेक्शन में जाने के बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखा रहा होगा जी एल पी आर्बिट्रम। तो यहाँ पे आपको सिंपली बाई करना है, करना कुछ नहीं, बाई करना है और उसको सेल कर देना है। आपने जी एल पी मिंट कर दिया, आपका टास्क कंप्लीट हो जाएगा। बस सिंपल सी एक चीज़ यहाँ पे है कि आपको जब आप बाई करोगे तो मिनिमम होल्डिंग टाइम 15 मिनट्स है। परचेज करने के 15 मिनट के बाद ही आप सेल करना, ये उससे पहले आई थिंक सेल भी नहीं होता है, बट आपको मिनिमम 15 मिनट्स होल्ड करना है। तो यहाँ पे आपको फॉर एग्जांपल आपका यूएसडीसी है, आप 10 यूएसडीसी से बारह टोकन बाई कीजिए। मेरा इनसफिशिएंट बैलेंस दिखा रहा है बिकॉज बैलेंस मेरे पास है नहीं। उसके बाद पंद्रह मिनट के बाद इसको यहाँ पे सेल पे जा करके और यहाँ पे सेल कर दीजिए। दैट्स ऑल, सिंपल सा है। आपने बारह जी एल पी टोकन बाई किया था तो यहाँ पे इतना इथेरियम मिल जाएगा, या फिर यू एस डी सी में कन्वर्ट करना चाहते हो, जैसे भी चाहते हो आप वहाँ पे कर दीजिए। तो तीनों टास्क आपके कंप्लीट हो गए। उसके बाद अब यहाँ पे देखिए, अब इन्होंने दिखाया please note that G M S contracts have a ten dollar minimum. तो दस डॉलर मिनिमम जो मैंने आपको बताया दस डॉलर में आप कर सकते हो। और completing the steps above will make you eligible to the claim the blueberry nebula N F T after the end of week, यानी कि फिफ्थ ऑफ जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा, जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया। Now let's talk about how week one bridge week event, जो bridge one sorry first week में गया था वो कैसा गया, तो इन्होंने बताया वह लगभग तैंतालीस हज़ार से ज़्यादा ब्रिज जो है इथेरियम ब्रिज हुए आर्बिट्रम में, डेढ़ लाख न्यू वॉलेट्स क्रिएट हुए और डेली ट्रांजेक्शन हुई लगभग दो लाख अस्सी हज़ार। बहुत ज़बरदस्त परफॉर्मेंस था। As for the winner of the bridge week, we are still waiting for data from some bridges partners to be submitted. तो ये उनके लिए है जो थर्ड एनएफटी जो बोनस एनएफटी दे रहे थे उन यूजर्स को जो कि उस प्लेटफॉर्म पे ब्रिज करेंगे इथेरियम को जिस पे सबसे ज़्यादा हुआ है। तो उसका डाटा अभी तक आया नहीं है, तो थर्ड एनएफटी को क्लेम करने के लिए आपको थोड़ा वेट करना पड़ेगा। बट जो बाकी दो एनएफटी के लिए अगर आप एलिजिबल हो तो claim their enter the Odyssey NFT on and after June twenty eight one P M E S T, मतलब कि कल रात को साढ़े दस बजे यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। और उसके लिए आपको जाना पड़ेगा यहाँ पे इस लिंक के ऊपर। ये सारे लिंक मैं आपको टेलीग्राम में प्रोवाइड करा दूंगा, तो मेक श्योर करना आप टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर ले। तो यहाँ का अगर आप एलिजिबल हो गए, बिकॉज मैंने फर्स्ट वीक में कोई भी टास्क नहीं किया था तो मैं एलिजिबल नहीं होऊंगा, बट अगर आप एलिजिबल हो गए तो यहाँ पे आपको दिखाई दे जाएगा। जैसे मेरा लिखा है यू आर नॉट एलिजिबल, यहाँ पे आपका आ जाएगा you are eligible and claim this N F T करके आएगा और वहाँ पे आप क्लेम कर सकते हो। तो ये आज की वीडियो थी, बिल्कुल सबसे पहले एक्सक्लूसिव वीडियो मैंने बनाई है, अभी तक यूट्यूब पे आया नहीं होगा। सेकंड वीक के टास्क मैंने आपको सारे बता दिए लाइव करके कैसे आपको करना है। तीन से चार मिनट का पूरा टाइम लगेगा, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला है। तो वीडियो अगर आपको समझ में नहीं आया है तो आप एक बार जो है बैक जाके दोबारा देख लीजिए, या फिर हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। टेलीग्राम हमारा ज्वाइन कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, जहां पे आप हमसे कोई भी डाउट हो डायरेक्ट चैट करके टेलीग्राम ग्रुप में हमसे पूछ सकते हैं। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।